जैपैन में एक फिश प्यदा होती है जिसका नाम है कोई जैपैनिस कोई मुझत है की वो आई इसकी एक वरी अजीम सी विशेस्ता है जब वो प्यदा होती है तब उसकी साइज एक या डेरी छुदी है अगर वे पैदा होने के बाद उसको घर में जो हम बात्रों में टब यूज़ करते हैं पाणी भरने के लिए या अस्तान करने के लिए उस टब में अगर उसको रखे तो जिन्दकी में वे सिर्फ दो या तीन इज बड़ी होती है अगर वही कोई मचली को पैदा होने के बाद तुरती कोई बड़ी वाटर टैक में रखी जाए दस बाई दस या दस बाई वीस की साइज हो उसमें अगर रखी जाए तो वो मचली अपनी जिल्दगी में आट से दस नीच बड़ी होती है वही जापैनिस कोई मचली को जो पैदा होने के वक्त एक या डेड़ी इच की थी उसको अगर बड़ा तालाब को उसमें रखा जाए इन लेक तो अपनी जिंदगी में उसकी साइज बड़ी होते हुए दो तीन फीट बढ़ती है कहीं दशकों तक वढ़निकों के मन में यह रहा कि हाव इतनी जीन दो तेन दीए ने जीन वही है तो वही जीन यह वही डीएने है तो भी यह मचली कोई दो-तीन इच बड़ी होती है जीवन में कोई है तो आतना सीच बड़ी होती है, कोई है तो दो-तिन फिट बड़ी हो जाती ही था बहुत संच्वधन किया उसके बाद एक कन्क्लूजन रिपोर्ट निया हुआ और कन्क्लूजन रिपोर्ट में ये लिखा था कि अपने आपको जिस मर्यादा में सिमित कर देती है कि ये मेरी मर्यादा है जीवन में जीवन में विकास कि मेरी ये मर्यादा है उस प्रकास से उसकी सोच बनती है और इस सोच के अनुसार उसका विकास होता है तो एक प्रथम बड़ी बात ये समझनी है आपने अगर स्विकार कर लिया कि ये मेरी मर्यादा है तो आपका विकास उस सिमित मर्यादा में होगा अगर आपने अपनी विचार से एक बात जीवन में तेह कर लिए कि मेरा विकास अम मर्यादेत हो सकता है इव ग्रेट पीपल आप ग्रोव आई कर आपने वेक्तिकर श्चत्र में उन्होंने बहुत अगर हमके ऐसा के तो पुरुना विकास किया है तो मैं भी कर सकता हूँ आपके आपने विचार स्पस्ट करना है कि मैं जी तरह चाहूँ उत्रा मेरा विकास को सकता है